हेलो दोस्तों, यूपी scholarship से एक latest अपडेट आपके लिए। जैसा कि मैंने आप सभी को पहले ही इन्फॉर्म किया था कि scholarship फॉर्म की डेट बढ़ने वाली है, तो दोस्तों अब डेट एक्सटेंड हो चुकी है। कब तक की डेट आपकी बढ़ाई गई है, क्या-क्या चीज़ें न्यू हैं, इसे जानना आपको बेहद ज़रूरी है। आप लोग प्लीज़ वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Wisdom Master चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। दोस्तों यहाँ पर दो तरह से आप कर सकते हैं, एक तो यूपी scholarship वाली साइट पर जाकर, दूसरा यहाँ पर देख पा रहे होंगे सरकारी रिजल्ट पर भी आकर आप यहाँ से अपने फॉर्म को फिल कर सकते हैं। तो दोस्तों आपकी जो डेट है वो 10 दिसंबर तक की डेट एक्सटेंड हुई है। यहाँ आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे दोस्तों सरकारी रिजल्ट डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम, इस साइट पर जाकर के आप अपने फॉर्म को फिल कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह से पेज आपका ओपन होगा। आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे यूपी scholarship ऑनलाइन फॉर्म, यहाँ पे आपको क्लिक करना है इस पे। उसके बाद आपका कुछ इस तरह का पेज ओपन होगा। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे UP other than class twelfth course दशमोत्तर scholarship ऑनलाइन फॉर्म 2022, यहाँ पे आप इस तरह से देख पा रहे होंगे स्क्रीन पर। दोस्तों ये जो फॉर्म है जो दशमोत्तर के लिए हुआ है, टेंथ के बाद वालों के लिए हुआ है, स्पेशली ग्रेजुएशन एंड बीएड में जो एडमिशन अभी प्रोसेस में चल रहा है उन स्टूडेंट के लिए किया गया है, क्योंकि एडमिशन इनका लेट तक चला है। तो दोस्तों यहाँ पे आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे एप्लीकेशन बिगिन जो है वो 8/7/2022 थी। अब यहाँ पे लास्ट डेट फॉर रजिस्ट्रेशन देख पा रहे होंगे 10/12/2022। यहाँ पे आप इस डेट को देख पा रहे होंगे, ये डेट आपकी बढ़ाई गई है 10 दिसंबर तक। Hard copy submit to college last date आप देख पा रहे होंगे 14/12/2022, यहाँ पे आप देख सकते हैं। Hard copy submit to college last date आप 14/12/2022 तक आप सबमिट कर सकते हैं कॉलेज में। करेक्शन लास्ट डेट जो है दोस्तों 20/12/2022, ये आपकी करेक्शन की लास्ट डेट है, यानी जिन्होंने अपने फॉर्म को फिल करने में कोई मिस्टेक कर दी है, कोई गलती कर दी है, तो वो करेक्शन कर सकते हैं इस डेट से पहले, यानी 20 दिसंबर से पहले। तो दोस्तों ये थी आज की न्यूज़। अब आपके अदर क्या-क्या चीज़ें हैं, UP scholarship document required fresh candidates के लिए क्या-क्या चीज़ें हैं, वो हम नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएंगे, आप लोग वहाँ जुड़े रहिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं आप नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.